कितना भी पकड़ लो फिसलता ज़रूर है, कितना भी पकड़ लो फिसलता ज़रूर है, ये वक्त है साहब बदलता ज़रूर है। एलेबरेट कर सकता हूँ मैं इस लाइन को कि आपकी क्लास टेंथ प्रिपरेशन से क्या रिलेशन है इसका, ठीक है। काफ़ी बच्चों की इस टाइम तक ना प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होती है, ठीक है, ध्यान से सुनिए। काफ़ी बच्चों की प्रिपरेशन इस टाइम तक बहुत अच्छी चल रही होती है, काफ़ी बच्चों की ख़राब चल रही होती है। जैसे एग्जाम्पल अगर मैं लूँ तो कुछ बच्चों का अभी तक सिलेबस कंप्लीट हो चुका होगा, रिवीजन कर रहे होंगे, प्रीवियस ईयर सैम्पल पेपर्स कर रहे होंगे, या फिर अच्छे अच्छे खासे अच्छी पब्लिकेशंस के सैम्पल पेपर खरीद के कर रहे होंगे। कुछ बच्चे वहाँ पे होंगे कि उनका सिलेबस अभी डामाडोल सा चल रहा है, कुछ पार्ट हो चुका है, कुछ पार्ट हो चुका है लेकिन कॉन्फिडेंट नहीं है उसमें, कुछ पार्ट बचा है, तो उनके माइंड में ना थोड़ी कन्फ्यूजन रहती है। वो जब देखते हैं दूसरे बच्चों के कि उनका ये हो रहा है, वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर रहे हैं और मेरा सिलेबस भी नहीं हुआ है ना, तो वो बात हटा लीजिए दिमाग से, मेहनत करते रहिए, वक्त सबका बदलता है, ठीक है, मेहनत करते रहिए, वक्त सबका बदलता है। ये उनके लिए भी है जो अभी बहुत अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हैं, हो सकता है वो भी एक टाइम पे नीचे करें, उनसे कोई एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ना बन पाए, उनसे कोई सैम्पल पेपर ना बन पाए, वहाँ पे भी निराश नहीं होना, वहाँ पे भी मेहनत करती रह, करते रहना है, वक्त बदलेगा, ठीक है। तो Carbon And It's Compound जो चल रहा था, ठीक है, उसको थोड़ा आगे लेके जाएंगे। सब्स्टिट्यूएंट पढ़ा था, अच्छे से याद होगा। देखिए Carbon And It's Compound में जितने लेक्चर हो चुके हैं, अगर वो नहीं देखें तब दूसरे वाले लेक्चर पे अगर जंप करेंगे तो हो सकता है आपको परेशानी का आ, परेशानी झेलनी पड़े, क्योंकि देखिए अभी ये अपना आज आइसोमर्स का पार्ट ख़त्म करके फंक्शनल ग्रुप पे चले जाएंगे। अब जो फंक्शनल ग्रुप्स पे जो नेमिंग आएगी वहाँ वो सारे बेसिक कंसेप्ट्स यूज़ होंगे जो हम अभी नेमिंग में पढ़ चुके हैं, एल्कीन, एल्केन, एल्काइन वाली, सब्स्टिट्यूएंट वाली, ठीक है ना। तो फंक्शनल ग्रुप पे उसका बहुत काम आता है क्योंकि फंक्शनल ग्रुप के अलग अलग रूल्स आ जाते हैं, वहाँ अलग अलग टाइप की नेमिंग होती है, इसलिए सब्स्टिट्यूएंट वाली नेमिंग पता होनी चाहिए। इसलिए सब्स्टिट्यूएंट वाले चैप्टर लेक्चर तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एडिशनल नॉलेज वाला लेक्चर है जो आपके एनसीईआरटी बुक में अच्छे से नहीं दिया, आइसोमर्स। वैसे तो आप हायर क्लासेस में इसे पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, इलेवंथ क्लास में अगर जाएंगे तो आइसोमर्स पूरा अलग टॉपिक पढ़, पड़ता है आपके लिए जो आपको पढ़ना पड़ता है, लेकिन फिर भी टेंथ क्लास में थोड़ा बहुत जो आइसोमर्स है, मैं चाहता हूँ कुछ छूटे ना, वो भी आपके थ्रू पहुँचे, उसको बता के हम आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो पहली तो पिछले क्लास में एक होमवर्क दिया था जो आपके सिलेबस में नहीं था, मैंने खाली लॉजिकल उससे लॉजिकल उसमें क्वेश्चन पूछा था। उसमें क्या लॉजिकल पूछा था ये मैं बताता हूँ। उसमें मैंने पूछा था अगर ऐसे लगा हो, अगर एक ऐसा कंपाउंड आपको दिखे तो आप इसकी नेमिंग कैसे करेंगे। साथ में एक हिंट भी दिया था कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड की जो प्रायोरिटी होती है, क्या जो प्रायोरिटी होती है वो सेम होती है। मतलब नंबरिंग में देखो, जब नंबरिंग करते हैं तो प्रायोरिटी देखनी पड़ती है, बोलो हाँ, ठीक है। अब जब डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड की नंबरिंग करेंगे ना तो प्रायोरिटी सेम होती है। ऐसा नहीं कि ट्रिपल बॉन्ड ज़्यादा शक्तिशाली तो यहीं से नंबरिंग करेंगे, डबल बॉन्ड ज़्यादा शक्तिशाली तो यहीं से नंबरिंग करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है, दोनों सेम है। अब जब दोनों सेम है तो क्या देखना है, जहां से जो भी बंदा पास पड़ रहा हो। जैसे देखो ये लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन है, दोनों साइड से नंबरिंग कर सकते हैं, या तो यहाँ से कर लो यहाँ से कर लो। अब इस साइड पे डबल बॉन्ड है, इस साइड पे ट्रिपल बॉन्ड है, दोनों मान लो सेम ही है, कुछ इनकी प्रायोरिटी सेम है, दोनों सेम ही है, ठीक है। वहीं से नंबरिंग करो जहां से जोन सा भी बॉन्ड पड़ रहा है वो पास पड़े। अब देखो यहाँ से डबल बॉन्ड दूसरे नंबर पे पड़ रहा है, यहाँ से ट्रिपल बॉन्ड पहले नंबर पे पड़ रहा है, तो ये नंबरिंग ज़्यादा सही है। तो ये नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, करेंगे कि नहीं करेंगे, ठीक है। अब इसका नाम तो लिखना बहुत ईजी है, नाम क्या लिख लोगे इसका, टोटल कार्बन गिनो फाइव, पेंट, कोई सब्स्टिट्यूएंट का झंझट है ही नहीं, तो पेंट। अब देखो ये क्या है, इसको आइन कहेंगे, इसको ईन कहेंगे। अब देखो यहाँ नेमिंग थोड़ी अलग अलग रूल्स आ जा रहे हैं, इसलिए मैंने आप बोला था कि सिलेबस में नहीं है, इलेवेंथ क्लास में है, रूल्स थोड़े और हैं कि आइन और ईन में से क्या पहले लिखें, कि कहाँ पे आइन ईन लगाया है। तो आइन का देखो अल्फ़ाबेट वाई से पहले आता है, तो ये वाला पहले लिखा जाता है कि पहले हम लिखेंगे थ्री पे ईन है, क्या है, थ्री पे ईन है। फिर हम लिखेंगे फर्स्ट पे आइन है, क्या लिखेंगे, फर्स्ट पे आइन है। फिर हम क्या लिखेंगे, फिर आ, बस कंप्लीट। देखो पेंट फाइव कार्बन्स, थ्री पे क्या लगा है ईन यानी डबल बॉन्ड, ठीक है, फर्स्ट पे क्या लगा है आइन यानी ट्रिपल बॉन्ड, कंप्लीट, ठीक है। तो ये थोड़ा लॉजिकल सा था, सिलेबस में नहीं है, लेकिन लॉजिक को कंसेप्ट को क्लियर करता है कि डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड की प्रायोरिटी सेम है। ऐसा नहीं कि डबल बॉन्ड ज़्यादा भारी है या ट्रिपल बॉन्ड ज़्यादा भारी है, दोनों सेम है, बस जहाँ से जोन सा पास पड़े वहीं से नंबरिंग शुरू कर दो, नाम लिख दो ऐसे, ठीक है। जहाँ पे इन लगा इन को पहले लिखना, जैसे थ्री पे इन लगा उसको पहले, उसके बाद फर्स्ट पे आइन लगा है, क्लियर। एक और टॉपिक छूट गया था सब्स्टिट्यूएंट वाले पार्ट में से, जो मैं आपको क्लियर कर दूं कि जब सब्स्टिट्यूएंट और डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड दोनों साथ में होते हैं तब क्या करते हैं, ठीक है। ये भी आपके सिलेबस में है, क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इसलिए हर टॉपिक को क्लियर करना ज़रूरी है। शायद पिछले लेक्चर में मैं भूल गया था ये बताना, तो उसको आज क्लियर कर देता हूँ। छोटा सी कंसेप्ट, कुछ ज़्यादा नहीं, एक रूल है बस सिंपल से, उसको याद रखना है कि मान लो स्ट्रक्चर ऐसा दे दिया, स्ट्रक्चर हमें ऐसा दे दिया, अब इसमें क्या करेंगे, ठीक है। अब इसमें देखो मेन Carbon Carbon की चेन तो यही बनेगी, यही वाली, आप सभी जानते हैं। लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन तो पता है ना कैसे ली जाती है, पता ही होगा, तो ये बनेगी लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन। अब देखो जो छूट गया उसे क्या कहा जाता है, सब्स्टिट्यूएंट, पिछले लेक्चर में डिटेल में बताया था, ठीक है। अब यहाँ पे एक सब्स्टिट्यूएंट भी है, एक डबल बॉन्ड भी। अब क्या करें, जब डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड भी पास साथ में हो जाए और सब्स्टिट्यूएंट भी साथ में पड़ जाए एक चेन में, तब क्या करा जाता है, कुछ नहीं, प्रायोरिटी ऑर्डर है एक सिंपल सा कि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड की प्रायोरिटी जो होती है वो सब्स्टिट्यूएंट से ज़्यादा होती है, सिंपल। मतलब भाई सब्स्टिट्यूएंट से ज़्यादा ताकतवर है डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, मतलब नेमिंग या नंबरिंग वहाँ से करो जहाँ से डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड पास पड़ रहा हो, क्योंकि सब्स्टिट्यूएंट से ज़्यादा प्रायोरिटी होती है उन लोगों की। अब देखो लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन ये है, नेम नंबरिंग कहाँ से शुरू कर सकते हो, बार बार बता रहा हूँ, जो भी लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन है दोनों कॉर्नर से नंबरिंग स्टार्ट कर सकते हो, या तो यहाँ से कर सकते हो, यहाँ से कर सकते हो, ठीक है।
अब कैसे करोगे भाई बताओ कैसे करोगे? यहाँ से अगर करोगे तो देखो सब्स्टिट्यूएंट पास पड़ रहा है सेकंड पोजीशन पे, यहाँ से अगर करोगे तो देखो फर्स्ट पोजीशन पे ही डबल बॉन्ड पड़ जा रहा है। और मैंने क्या बोला, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड की प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो यहाँ से करना आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो यहाँ से नंबरिंग करो वन टू थ्री फोर। क्या नाम लिखोगे? नाम में तो सिंपल भाई, नाम में सिखाया था पिछले लेक्चर में कि हमेशा जब भी सब्स्टिट्यूएंट लगाया तो सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट लिखते हैं। सब्स्टिट्यूएंट देखो यहाँ थ्री पे लगा है, थ्री पे कौन सा है, सी एच थ्री भी लिख सकता हूँ वैसे कि नहीं, मिथाइल है, तो थ्री पे कौन लगा है, मिथाइल। और बोलो नंबर ऑफ Carbon फोर, फोर के लिए ब्यूट, वन पे लगा इन। देखो फर्स्ट पोजीशन पे ही डबल बॉन्ड लगा है, यहाँ से शुरू करोगे तो फर्स्ट पोजीशन से ही डबल बॉन्ड शुरू हो रहा है, तो ना ये पड़ गया, ठीक है। और प्रैक्टिस करें, एक दो एग्जाम्पल्स की और प्रैक्टिस कर लेते हैं, समझ में आ जाएगा, ठीक है। कुछ समझना नहीं है, बस एक रूल समझना है कि भाई जब आपका डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड में और सब्स्टिट्यूएंट साथ में लगे हों तो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है। जैसे अगर मैं ऐसा स्ट्रक्चर बना दूं, ठीक है, ऐसा स्ट्रक्चर बना दूं, अब बोलो क्या करोगे, अब बोलिए क्या करेंगे। अब देखो लॉन्गेस्ट Carbon Carbon तो चेन तो यही है, नो डाउट, ठीक है। यहाँ से शुरू करो तो वन टू टू पे ट्रिपल बॉन्ड पड़ रहा है, यहाँ से शुरू करो तो वन टू टू पे सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है। मैंने क्या बताया, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड की ज़्यादा प्रायोरिटी होती है, यानी ये वाली नंबरिंग सही है, तो मैं ऐसे नंबरिंग करूँगा। नाम क्या लिखेंगे, सिंपल, पहले फोर पे मिथाइल लगा है, क्या लिखेंगे, फोर मिथाइल। फिर नंबर ऑफ Carbon फाइव, फाइव के लिए पेंट, फिर सेकंड पे लगा आइन, ठीक है। ये नंबरिंग सब सिखा चुका हूँ कैसे सेकंड पर आइन लिखा है तो कैसे नाम लिखते हैं, सेकंड से ट्रिपल बॉन्ड शुरू हुआ तो सेकंड से आइन, इसलिए बोला था पिछले लेक्चर देख के आओ ताकि जो नए नए कंसेप्ट आएंगे उसमें कम से कम नए नए रूल्स याद हो, पिछले कंसेप्ट में ज़्यादा डाउट ना हो, इसलिए पिछली वीडियोस देख के ही आगे वाली वीडियोस पाएँ। क्या मैंने बोला, फोर पे मिथाइल लगाया, सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखते हैं, नंबर ऑफ Carbon पेंट यानी फाइव, सेकंड से शुरू हो रहा है ट्रिपल बॉन्ड यानी टू से है, टू पे है आइन यानी ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। क्लियर? अब तो क्लियर ही होगा कि भैया जहां से सब्स्टिट्यूट, जहां से ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड पास पड़ रहा है वहीं से नंबरिंग करो, सब्स्टिट्यूएंट वाले को बाद में नंबर मिले तब भी कोई दिक्कत नहीं है। एक क्वेश्चन दे देता हूँ होमवर्क ले, आप खुद उसे ट्राई करें, आपसे बन जाएगा तो वेल एंड गुड, इसका मतलब आपका कंसेप्ट क्लियर है, नहीं बनेगा तो कमेंट में लिख सकते हैं, ठीक है। और मैं एक क्वेश्चन दे दूं आपको, मैं अगर आपको ये क्वेश्चन दूं तो आप क्या करेंगे? देखो फिर से घबराना नहीं है, स्ट्रक्चर मैं कैसा भी बना सकता हूँ, आपको बस रूल याद रखना है। यहाँ पे लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन सुने, ठीक है, फिर वहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करें जहाँ से डबल बॉन्ड पास पड़ रहा है, नाम लिख डालें। क्लियर? क्लियर होगा ना? अगर नहीं बने तो लिख सकते हैं, मैं इसको अगले लेक्चर में बता सकता हूँ, ठीक है। तो ये वाला एक बार खुद ट्राई करें, इसमें ये सब्स्टिट्यूएंट है, साफ साफ दिख रहा है, वो तो तभी पता चलेगा जब आप लॉन्गेस्ट Carbon चेन चुनेंगे चुनेंगे। एक बार इसे खुद ट्राई करें। तो अगर ये बातें क्लियर हैं तो मेरे ख्याल से सारे कंसेप्ट क्लियर हैं, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड से रिलेटेड, सब्स्टिट्यूएंट से रिलेटेड, सब आज के डेट में अब तक सब क्लियर है, जितना भी कंसेप्ट हो सकता है। उल्टा मैंने एडिशनल बताया आप लोगों को ताकि आपको कंसेप्ट समझ में आए, पता चले कि ये चीज़ें क्या हैं, ठीक है। तो अगर आप नोट्स बनाते हैं तो हेडिंग डाल लीजिए जो आज का टॉपिक है, जिसके ऊपर आज का पूरा लेक्चर डिवोटेड है, ठीक है। देखो आइसोमर्स क्या है अभी बताऊंगा, ठीक है, पहले ही बता रहा हूँ आइसोमर्स में काफ़ी सारी चीज़ें याद करनी होती है। क्या चीज़ें याद करनी होती है मेरे साथ चलते रहो, अभी सब पता चलती जाएगी जैसे बोर्ड्स में चीज़ें आती जाएंगी। देखो आइसोमर क्या होता है, अगर आप एक कंपाउंड उठाओ जैसे एच टू एस ओ फोर उठाओ, सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, तो इसका एक स्ट्रक्चर होता है। अभी मैं स्ट्रक्चर नहीं बता रहा क्या होता है, उसका एक डिफाइंड स्ट्रक्चर होता है कि अगर आप एच टू एस ओ फोर का स्ट्रक्चर देखो तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये एच टू एस ओ फोर है, ठीक है। लेकिन जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं ना, जैसे ये कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड ले लो, एल्कीन एल्कीन एल्काइन, उनके क्या होते हैं different different types of structure बन सकते हैं कि भैया फॉर्मूला सेम रहेगा। मान लो ब्यूटेन उठा लिया मैंने, मान लो जिससे हमें शुरू करनी है अपनी आइसोमर की जर्नी, ठीक है, C four H ten, formula same रहेगा। अब उस सी फोर एच टेन का मैं काफ़ी सारे डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बना सकता हूँ। तो यहीं से आइसोमर्स की डेफिनेशन आती है, आप नोट्स में लिख भी सकते हैं कि isomers are those organic compounds whose formula is same but they have different structure, ठीक है, आइसोमर्स, ठीक है। अभी समझते जाओ, सब समझा रहा हूँ। जैसे पहला एग्जाम्पल ब्यूटेन, ठीक है, ब्यूटेन क्या है, C four H ten, general formula आप सब जानते हैं, C N H two N plus two, ठीक है, एल्केन का ब्यूटेन उठाया है, उसमें से C four H ten formula है। अब अगर मैं बोलूँ कि आप सी फोर एच टेन का स्ट्रक्चर बनाएं तो मेरे ख्याल से आप मुझे यही बना के देंगे, सी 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 सी, ठीक है, यही बनाएंगे कि ब्यूटेन है, सिंगल बॉन्ड है, तो चारों Carbon को सीधी सीधे लाइन में लगा दो, बाकी हाइड्रोजन की वैलेंसीज आप फिल कर सकते हैं। ये बन गया आपका सी फोर एच टेन, बन गया कि नहीं बन गया, three three six two eight ten, ठीक है, टेन हाइड्रोजन फोर Carbon, ठीक है। इसे कहा जाता है, देखो इसे आप अगर I U P A C name लिखोगे तो क्या लिखोगे, मेरे साथ बोलो, I U P A C name इसका होगा ब्यूटेन, ठीक है, और इसका कॉमन नेम जो है वो है एन ब्यूटेन। अब एन ब्यूटेन क्यों है अभी समझाऊंगा। इसका कॉमन नेम है एन ब्यूटेन, ठीक है, एन ब्यूटेन। अब देखो ये बात अगर क्लियर है तो मैं आपको बता दूं कि मैं ब्यूटेन का एक और स्ट्रक्चर बना सकता हूं, मैं ब्यूटेन का एक और स्ट्रक्चर बना सकता हूं, वो है ये, मैं ये भी बना सकता हूँ, हाइड्रोजन की वैलेंसी पहले फिल कर दूँ, H three H two H three, यहाँ पे एच आएगा, एच टू नहीं आएगा क्योंकि तीन वैलेंसी फिल है, सिर्फ एक ही हाइड्रोजन आएगा। क्लियर? ये क्यों बना सकता हूँ, देखो ध्यान से देखो इसको, नंबर ऑफ Carbon देखो कितने, वन। अभी आईयूपीएसी नेम की बात नहीं हो रही, जो आइसोमर्स वाली चीज़ है वो कॉमन नेमिंग से रिलेटेड है। One two three four, four carbon है, three three six nine one ten, ten hydrogen है। फॉर्मूला देखो सेम बन रहा है, सी फोर एच टेन ही बन रहा है। स्ट्रक्चर देखो इससे डिफरेंट है, है देखी नहीं है, स्ट्रक्चर डिफरेंट है ना। स्ट्रक्चर देखो इसका सीधा सीधा था, इसमें थोड़ी ब्रांचिंग से आ गई, लेकिन अगर फॉर्मूला देखोगे तो सेम ही पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर इसको मैं आईयूपीएसी नेम दूंगा तो देखो कैसे दूंगा, आईयूपीएसी इसको मेन चेन बना लेगी, ये देखो ये मेन चेन हो जाएगी, ये सब्स्टिट्यूएंट हो जाएगा बेचारा। तो हम क्या कहेंगे, टू पे मिथाइल लगा है और ये प्रोपेन है, ये क्या है, प्रोपेन है। लेकिन जो इसका आइसोमेरिक नेम होगा यानी आइसोमर वाला नाम होगा वो होगा आइसोब्यूटेन। आइसो क्यों है अभी समझाता हूँ, ठीक है। आइसोब्यूटेन, आइसो तब लिखा जाता है जब टू पे मिथाइल लगा होता है। किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड के अगर सेकंड पोजीशन पे मिथाइल लगा जाता है तो उसका कॉमन नेम हो जाता है आइसो कंपाउंड, जो भी कंपाउंड है वो, जैसे ब्यूटेन बनना है तो आइसोब्यूटेन, पेंटेन होता तो आइसोपेंटेन, अगर उसके टू पे मिथाइल लगा होता तो। ये देखो आइसोमेरिक नेम है, आइसोमेरिक मतलब कॉमन नेम है। ये है आईयूपीएसी वाला नेम, ठीक है। तो आईयूपीएसी भी अपनी जगह सही है और ये भी अपनी जगह सही है। ये देखो कॉमन ढूंढ रहा है भाई, देखो ना Carbon तो फोर ही है, हाइड्रोजन टेन ही है, यानी फॉर्मूला तो यही है। इससे मैं एक ये स्ट्रक्चर बना सकता हूँ, यही फॉर्मूला है। इससे मैं एक ये स्ट्रक्चर बना सकता हूँ, यानी देखो सी फोर एच टेन के दो स्ट्रक्चर बने, यानी हम कहेंगे C four H ten has two isomers, मतलब सेम फॉर्मूला से वो दो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर बना सकता है, ठीक है। अब याद करने वाली चीज़ क्या है यहाँ पे, आपको ये याद करना है कि ब्यूटेन हैव टू आइसोमर्स, ठीक है, क्योंकि जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे आइसोमर्स बढ़ते जाएंगे, आइसोमर्स का काउंट बढ़ता जाएगा। अभी पेंटेन का भी बना के दिखाऊंगा, सारे हेक्सेन का भी बना के दिखाऊंगा, तो जुड़े रहना, ठीक है। फिर याद भी करवाऊंगा चीज़ें कि पेंटेन के पास इतने हैं, हेक्सेन के पास इतने हैं, हेप्टेन के पास इतने हैं, ऑक्टेन के पास, नोनेन के पास, डेकेन के पास इतने हैं। पेपर में कैसे क्वेश्चंस आते हैं, किसके पास कितने हैं, और एक दो स्ट्रक्चर बना के दिखा दो, ठीक है। यही क्वेश्चन आता है टेंथ क्लास के लेवल तक। मेरे साथ जुड़े रहना, अभी सब बताते रहूँगा। देखो अगर ब्यूटेन क्लियर है, दो आइसोमर्स है ब्यूटेन के, एक ये और एक ये, एन ब्यूटेन आइसोब्यूटेन। आइसो क्यों? क्योंकि सेकंड पोजीशन पे मिथाइल लगा है। आईयूपीएसी नेम अलग होता है, कॉमन नेम में सिर्फ टोटल नंबर ऑफ Carbon और हाइड्रोजन गिने जाते हैं, फिर देखा जाता है ये फॉर्मूला है कि नहीं है, ठीक है। अभी देखो पेंटेन के बना के दिखाऊंगा और समझ में आएगा। अब आप लोग बोलोगे कि प्रोपेन का क्यों नहीं बनाया, इथेन का क्यों नहीं बनाया, मीथेन का क्यों नहीं बनाया, क्योंकि मीथेन, इथेन और प्रोपेन का कोई आइसोमर बन ही नहीं सकता है, ठीक है, क्योंकि आइसोमर तभी बन सकते हैं जब एटलीस्ट फोर Carbon हो किसी फॉर्मूला में, ठीक है, एटलीस्ट फोर Carbon हो तभी डिफरेंट। जैसे मैंने बोला ना डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्ट्रक्चर है, एक्चुअली इसका मीनिंग होता है different type of number of carbon in the main chain. That isomers are those compounds whose formula is same but they have different number of carbon in main chain. जैसे एक मैंने ये बनाया था सी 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 सी, ठीक है, चार थे, और एक मैंने ये वाला बनाया था जिसमें मेन चेन में खाली इसमें तीन थे, इसमें मेन चेन में चार थे। ब्यूटेन के दोनों बना रखा है, एक में मेन चेन में फोर थे, एक में मेन चेन में थ्री थे, तो दोनों देखो डिफरेंट है, तो हो गए ना isomers, different number of carbon in the main chain, ठीक है। लेकिन और भी कई प्रकार के आइसोमर्स होते हैं, इसलिए मैंने बोला ये बहुत डिटेल टॉपिक है, बहुत डिटेल में आप अपनी हायर क्लास में पढ़ेंगे। चेन आइसोमर्स कहा जाता है इन्हें, अभी इसमें पोजीशन आइसोमर आएंगे, ऐसे करते करते बहुत मतलब हाई लेवल क्लासेस में आपको ये पढ़ाया जाएगा। आइसोमर अभी बहुत बेसिक पे है और अभी क्या आप पढ़ सकते हैं, अभी मेरे साथ चलते रहिए, सब पता चलता जाएगा, ठीक है। पहली बात तो बहुत कम बोर्ड में क्वेश्चन आए हैं इस टॉपिक से, लेकिन जब भी आए हैं कैसे टाइप के आए हैं वो भी अभी मैं करवा दूंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। देखो पेंटेन, क्या पेंटेन, पेंटेन का फॉर्मूला सी फाइव एच ट्वेल्व, यही फॉर्मूला है, C N H two N plus two, general formula से पेंटेन का फॉर्मूला निकल गया। अब देखो जो एक सबसे कॉमन स्ट्रक्चर बना सकते हो क्या, यही बना दो, पांचों Carbon को लाइन में लगा दो, हाइड्रोजन की वैलेंसी फिल कर लो, ठीक है। इसको कहा क्या जाता है, इसको कहा जाता है एन पेंटेन, ठीक है। जब भी एकदम सीधा सीधा स्ट्रक्चर होता है तो नाम पड़ जाता है एन पेंटेन। आईयूपीसी नेम इसका पेंटेन होगा, आइसोमेरिक नेम यानी कॉमन नेम इसका एन पेंटेन होगा। अब देखो मैं एक स्ट्रक्चर कैसे बना सकता हूँ, ध्यान देना। ये चार Carbon लगाऊं और एक Carbon को यहाँ लगा दो तो बोलो सही है कि नहीं सही है। चार Carbon मेन चेन में लगाए, एक Carbon को ऐसे लगा दिया, मतलब ये है क्या, कितने डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर आप बना सकते हो। आइसोमर्स का मतलब है कितने स्ट्रक्चर बना सकते हो। अरे भैया कितने स्ट्रक्चर बना सकते हो, सी फाइव एच ट्वेल्व के कितने स्ट्रक्चर बना सकते हो। अब देखो इसको गिनो, एक दो तीन चार पाँच ही हैं, सी फाइव ही हैं, और अगर आप हाइड्रोजन की वैलेंसी फिल करोगे तो देखना ट्वेल्व ही हाइड्रोजन आएगा। आओ मैं कर देता हूँ, अगर आपको विश्वास ना हो रहा हो तो यहाँ देखो three five six nine twelve, twelve hydrogen है कि नहीं है, और फाइव Carbon है। देखो एक ऐसा टाइप का भी बन सकता है भाई, स्ट्रक्चर डिफरेंट है, फॉर्मूला सेम है, यानी ये भी क्या है, पेंटेन का एक आइसोमर है। और इसे क्या कहा जाएगा, अब बोलो, अभी बताया था, अगर नंबरिंग करोगे तो कैसे करोगे, ये मेन चेन हो जाएगी, ये वन टू थ्री फोर, तो इसका नाम पड़ेगा टू पे मिथाइल ब्यूटेन। अब देखो जब मैंने बताया था जब भी टू पे मिथाइल आए तो क्या नाम पड़ जाता है, आइसोपेंटेन, यानी इसको, इसका क्या नाम हो जाएगा, आइसोपेंटेन।
देखो समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? आइसोमर्स क्या होते हैं? Same formula different type of structure. एक में एक, एक बार चेन में पाँच लगा दिए, एक बार चेन में चार लगा दिए, जो बचा उसको सेकंड पोजीशन पे लगा लिया, आइसोपेंटेन बन गया। अब देखो आप सोच रहे होगे कि इसको मैं यहाँ लगा दूँ, आपके दिमाग में चल रहा होगा, बच्चों के दिमाग में यही चलता है कि मैं इसकी जगह यहाँ लगा दूँ तब भी तो वही बनेगा। देखो यार इसको मान लो एक बार यहाँ बनाओगा, मैं दिखा भी देता हूँ, कन्फ्यूजन दूर हो जानी चाहिए आइसोमर्स के बारे में। आप सोच रहे हो कि मैं एक और स्ट्रक्चर बना सकता हूँ जो आपने यहाँ पे लगाया उसको मैं यहाँ भी तो लगा सकता हूँ। भाई बात तो सेम ही है। अब अगर यहाँ लगा लोगे, मेन चेन इसको मानोगे तो नंबरिंग यहाँ से शुरू करोगे क्योंकि यहाँ से सब्स्टिट्यूएंट पास पड़ रहा है, यहाँ से थर्ड नंबर पे पड़ रहा है, यहाँ से सेकंड नंबर पे, तो यहाँ से नंबरिंग शुरू करोगे तो नाम तो वही पड़ेगा टू मिथाइल ब्यूटेन। चेक कर लो, दोनों सेम चीज़ है, तो दो बार करने की ज़रूरत ही नहीं है, एक ही बार मान लो स्ट्रक्चर ये भी आइसोपेंटेन ही है, ठीक है। अब एक और टाइप का स्ट्रक्चर इसमें बन सकता है, ध्यान दो। एक बार मेन के मेन चेन में पाँच थे, एक बार मेन चेन में चार हैं। अब देखो मेन चेन में तीन लगा रखो तो देखो कैसा स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है। ये दोनों स्ट्रक्चर क्लियर है, नोट्स में लिखते जाना, ठीक है। ऐसे ही पूछा जाता है आइसोमर, यही बोल देगा आपके बोर्ड एग्जाम में, ज़्यादा बड़ा टॉपिक है नहीं कि पेंटेन के कोई भी दो बना दो, ठीक है। तो देखो मेन चेन में एक बार मैंने पाँच रखे, नाम पड़ा एन ब्यूटेन, एन पेंटेन। एक बार मैंने चार रखे तो पड़ा आइसोब्यूटेन। अब देखो आइसोपेंटेन। अब देखो मैं एक बार कोशिश करता हूँ, अगर मैं तीन रखूँ तो मैं बाकी दो Carbon देखो क्या ऐसे ऐसे लगा सकता हूँ, बाकी दो Carbon चेक कर लो, one two three four five, C five है। अब हाइड्रोजन की वैलेंसी फिल करते हैं, इसकी तो फिल ही है, इसकी three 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 four ज़ा twelve, H twelve C five, clear. ऐसे भी बना सकते हैं। अब देखो इसका नेमिंग करोगे तो इसको मेन चेन मानोगे, वन टू थ्री लिखोगे तो क्या लिखोगे, two comma two di methyl, di methyl क्या लिखोगे इसका, प्रोपेन। मेन चेन में तीन तो प्रोपेन। भाई नेमिंग वेमिंग तो आती है ना, इसलिए बोला था पिछले लेक्चर देख के आओ। टू कॉमा टू पे क्या लगा है, डाई मिथाइल, दो बार मिथाइल है क्या ये, प्रोपेन। पिछले लेक्चर में बता चुका हूँ ऐसे कंपाउंड्स की नेमिंग कैसे करते हैं। अब देखो जब भी टू कॉमा टू पे डाई मिथाइल लगाओ ना, जब भी किसी कंपाउंड के टू कॉमा टू पे डाई मिथाइल लगाओ तो उसे कहा जाता है नियो कंपाउंड। अब नियो यहाँ क्या है, पेंटेन है, तो नियो पेंटेन। अब इससे ज़्यादा आइसोमर्स नहीं बन सकते इसके, यही लास्ट है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं बन सकते। यानी पेंटेन के कितने आइसोमर्स बने, तीन, यानी पेंटेन का सेम फार्मूला से हम तीन डिफरेंट स्ट्रक्चर बना सकते हैं, ठीक है, जिसमें नंबर ऑफ Carbon देखो डिफरेंट थे। एक में हमने पाँच रखे जिसका नाम पड़ा एन पेंटेन, एक में चार रखे आइसोपेंटेन, एक में तीन रखे नियो पेंटेन। नियो कब, जब किसी भी कंपाउंड के टू कॉमा टू पर डाई मिथाइल हो तब नियो नाम दिया जाता है, ठीक है। अब अगर मैं हेक्सेन का बनाऊं, हेक्सेन में कितने बनेंगे, फाइव बनेगा, और पांचों बना के दिखाता हूँ, उसमें थोड़ी आपको और ज़्यादा क्लियर होगा कि आइसोमर्स क्या चीज़ है।
लेकिन उसमें थोड़ा पोजीशन आइसोमर का भी कंसेप्ट आ जाता है कि कभी-कभी ऐसा आइसोमर भी मिलेंगे जिसमें आपको, जैसे मैंने अभी बताया ना, सबका main carbon, sorry main chain में Carbon का नंबर डिफरेंट कर दो तो आइसोमर्स बनते जाएंगे। अब जैसे जैसे हायर जाओगे वैसे पोजीशन आइसोमर का कंसेप्ट खुलता जाएगा कि भैया मेन चेन में सेम रहो, बस सब्स्टिट्यूएंट की पोजीशनिंग अलग कर दो तो भी वो सेम चीज़ होगा। इसलिए बोला था बहुत डिटेल टॉपिक है। लेकिन देखो हेक्सेन का बनाते हैं, hexane C six H fourteen, C six H fourteen, यही है C C N H two N plus two, ठीक है। इसका सबसे पहला simple C C C C C C तीन तीन छः, हाइड्रोजन की वैलेंसी फिल कर लो, यही आएगा। इसको क्या कहोगे, एन हेक्सेन। अब देखो क्वेश्चन में यही आएगा, बोर्ड के क्वेश्चन में क्या आएगा, आपको बोलेगा हेक्सेन के कोई भी दो आइसोमर बनाओ, तो सबसे पहला तो ये बना देना। दूसरा क्या बनाना, दूसरा कोशिश करना, इससे छः Carbon थे तो छः Carbon की जगह मेन चेन में पांच Carbon रख लो और जो दूसरा वाला Carbon, जो लास्ट Carbon है उसको सेकंड पोजीशन पर लगा दो। अब नाम क्या पड़ेगा, अब देखो ये क्या है, टू मिथाइल पेंटेन है कि नहीं है। अब देखो टू पे मिथाइल लगा है तो नाम क्या है, बार बार बता रहा हूँ, जब भी टू पे मिथाइल लगो तो आइजो, और है क्या ये हेक्सेन, ये नाम पड़ जाता है। आपसे क्वेश्चन में यही पूछेगा कि हेक्सेन के, हेक्सेन तक ही पूछता है, पहली बात तो हेप्टेन तक जाता नहीं है, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। हेप्टेन तक भी चला जाएगा तब भी वो कर लेना कि एक बार एन हेप्टेन बना लेना, एक बार एक छः में एक को सेकंड पोजीशन पर लगा के उसको आइजो हेप्टेन बोल देना, ठीक है। ये काम कर सकते हो। देखो चीज़ें बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हमेशा याद करके चला करो, ठीक है। बोलेगा हेक्सेन की कोई भी दो आइसोमर बनाओ, एक तो आपने सीधा सीधा बना दिया, बोल दिया एन हेक्सेन, दूसरे में से एक नंबर ऑफ Carbon कम करके सेकंड पोजीशन पर लगा दिया, टू मिथाइल पेंटेन बन गया, जिसको आप आइसो हेक्सेन बोलोगे, ठीक है। इसका आईयूपीएसी नेम भी लिख सकते हो, बोलोगे ये मेन चेन है, टू पे मिथाइल लगा है, ये सब आप कर लोगे खुद ही। टू पे मिथाइल लगा है क्या ये पेंटेन, देखो मेन Carbon में वन टू थ्री फोर फाइव है और टू पे मिथाइल लगा है। और मैंने बोला जब भी टू पे मिथाइल लगता है तो आइजो, और ये है क्या, किसकी बात कर रहे हैं हम, हेक्सेन की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर। अब देखो इसको, इस वाले Carbon को अगर मैं यहाँ लगा दूँ, देखो one two three four, one two three four five. अब मैंने बोला था हमेशा आइसोमर कैसे बनते हैं, हमेशा आइसोमर कैसे बनते हैं, Carbon की जो वैल्यू, Carbon का जो नंबर होता है वो चेंज करते जाओ। मैंने बोला था ना यहाँ अगर सिक्स है तो यहाँ फाइव कर दो और बचा हुआ Carbon कहीं पे भी लगा दो तो आइसोमर बन जाएगा। लेकिन अब जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे ना वैसे वैसे और नए नए टाइप के आइसोमर आते जाएंगे। जैसे इस वाले सब्स्टिट्यूएंट को मैं यहाँ भी लगा सकता हूँ बीच में, कोई दिक्कत तो है नहीं भाई, इस वाले सब्स्टिट्यूएंट को उठा के यहाँ लगा दूंगा तब भी कोई डिफरेंट नहीं है। अच्छा फिर आप इसके बाद बोलोगे भैया इस वाले को यहाँ लगा दो, नहीं, तब सेम बात हो जाएगी। अगर मैंने इस वाले को यहाँ पे लगा लिया तो नंबरिंग यहाँ से शुरू हो जाएगी, नाम वही पड़ जाएगा टू मिथाइल पेंटेन। दिमाग लगाओ अपना। अगर मैंने इस वाले आइसोमर को यहाँ लगा दिया, अब आप बोल रहे हो कि यहाँ क्यों नहीं लगा सकते, अरे भैया यहाँ लगा दोगे तो यही मेन चेन तो हो जाएगी। दिमाग लगाओ ना अपना। देखो मैंने बोला मैंने पाँच उठा लिए और आप बोलोगे भैया एक यहाँ लगा दो, उल्लू हो आप। अब देखो मेन चेन यही बन जाएगी और नाम यही हो जाएगा एन हेक्सेन। मेन चेन में छः Carbon हो गए। लेकिन अगर मैं यहाँ लगा दूँ तो भैया नेमिंग करनी पड़ेगी, या सब्स्टिट्यूएंट पड़ जाएगा, ठीक है। अब आप बोलोगे यहाँ लगाओगे तो वही बात हो जाएगी, छः बन जाएंगे। अब आप बोलोगे यहाँ लगा देते हैं, तो मान लो अगर यहाँ लगा दिया मैंने, बात सुनते जाओ, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये हायर क्लासेस में आपको काम आएंगे। अगर मैंने यहाँ लगा दिया, अब देखो नाम वही पड़ जाएगा, नंबरिंग यहाँ से शुरू होगी one two three four five two methyl pentane, वही चीज़ लग जाएगी, ठीक है, तो वही काम हो जाएगा। इसलिए चीज़ों को रिपीट नहीं करना, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको यहाँ लगाऊँ ना, ये यहाँ रहने दो, अगर मैं इसको यहाँ लगाऊँ तो देखो अलग नाम पड़ रहा है, ठीक है। अब आप बोलोगे भैया आपने नंबर ऑफ Carbon तो सेम रखे, एक दो तीन चार पाँच इसमें भी थे, एक दो तीन चार पाँच इसमें भी थे, और आपने बोला था नंबर ऑफ Carbon जब चेंज करोगे तभी आइसोमर बनेगा। ऐसा नहीं होता हमेशा, ठीक है, ऐसा हमेशा नहीं होता। इसलिए मैं आपको ज़्यादा हायर लेवल तक नहीं ले जाना चाहता। मैं चाहूँ तो हेप्टेन का भी सारे आइसोमर बना सकता हूँ, हेक्सेन ऑक्टेन के भी सारे आइसोमर बना सकता हूँ, लेकिन उसमें क्या है नए नए टाइप के आइसोमर आते जाएंगे। जैसे इसे कहा जाता है पोजीशन आइसोमर, जिसमें number of carbon main chain में सेम है, इसमें भी पाँच है, इसमें भी पाँच है, लेकिन सब्स्टिट्यूएंट की देखो पोजीशन मैंने चेंज कर दी। सब्स्टिट्यूएंट पहले सेकंड नंबर पे लगा था, अब उसको थर्ड पे लगा दिया। ऐसे टाइप के आइसोमर को कहा जाता है पोजीशन आइसोमर, या आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे, ठीक है। अब इसका नाम क्या होगा? इसका कुछ कॉमन नेम ही नहीं होता, इसका कुछ आइजो वाइजो कुछ नहीं है, बस खाली एक कंपाउंड है, ठीक है, खाली एक कंपाउंड है, आइसोमर है लेकिन, ठीक है। तीन बन गए, पांच बनते हैं। पहली बात यहाँ नोट कर लो, पांच होते हैं आपके हेक्सेन में, पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये। आओ और बना के दिखा देता हूँ। ये क्लियर है ना, इसको उठा के यहाँ लगा लिया। अब नंबर ऑफ Carbon थोड़ा कम करते हैं, देखते हैं और क्या चीज़ें होंगी, ठीक है। ऐसी ऐसी चीज़ें करती जानी है, बस दिमाग लगाते जाना है कि और कितने टाइप के डिफरेंट स्ट्रक्चर मैं किसी भी कंपाउंड के बना सकता हूँ, ठीक है। जब दिमाग लगाते जाओगे जो कंसेप्ट है, देखो कंसेप्ट क्लियर रहना होना चाहिए, ठीक है। अभी मैं हेक्सेन के पहले पांचों बना के आपको दिखा दूंगा, उसके बाद मैं आपको लास्ट में कंक्लूड करूंगा कि क्या चीज़ें आपको याद होनी चाहिए आइसोमर में और कैसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो बने रहे मेरे साथ। आइए अब बाकी के दो आइसोमर भी बनाते हैं। बनाऊँ मैं अगर, मैंने क्या देखो पिछले वाले में पांच Carbon थे, अब मैं क्या करता हूँ सिर्फ चार Carbon लगाता हूँ। और हमने देखा था एक Carbon यहाँ लगा ही था, एक Carbon को अगर मैं यहाँ लगा दूँ तो देखो एक और कंपाउंड बन जाएगा। टोटल देखो छः ही हैं, ठीक है, लेकिन पोजीशन अलग अलग है, तो ये भी एक टाइप का आइसोमर हो गया, ठीक है। ऐसे और बना सकते हो। अब देखो मैं क्या करूँ, अब इसको मैं इस वाले को अगर कहीं और लगा सकता हूँ कि नहीं लगा सकता। अब देखो इस वाले को अगर मैं यहाँ लगा दूँ, सी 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 सी, ये ऐसे लगा दूँ, तो अब देखो वही बात बन गई।
अब इसको क्या कहोगे, जब मैंने बोला था जब सेकंड पोजीशन में डाई मिथाइल लगाओ तब कहा जाता है नियो, और है क्या ये हेक्सेन, तो ये क्या हो गया आपका नियो हेक्सेन, ठीक है। एक कंपाउंड ये भी बन सकता है, एक कंपाउंड ये भी बन सकता है, चौथा और पांचवा, तो पांच आइसोमर्स बन सकते हैं हेक्सेन के। इसके बाद कुछ नहीं बन सकता, इसके बाद कुछ बन ही नहीं सकता, ट्राई कर लो, बन नहीं सकता मतलब बनाने को कुछ भी बना सकते हो, लेकिन सेम बन जाएगा, बार बार रिपीट हो जाएंगी चीज़ें, ठीक है। डिफरेंट स्ट्रक्चर्स इतने ही बन सकते हैं, पांच ही बन सकते हैं हेक्सेन के। अब देखो मैं अगर कंक्लूड करूं आपको आइसोमर की कहानी कि मैं इतनी देर से क्या बोले जा रहा हूँ, कुछ कुछ चीज़ मुझे पता है पूरी तरह से तो किसी को भी समझ नहीं आएगी, और जिसको समझ भी आएगी होगी थोड़ी थोड़ी समझ में आएगी, तो परेशान ना हो। एक बात समझें कि ये बिल्कुल हाई, मतलब हायर क्लासेस का ये पूरा टॉपिक है। हायर क्लासेस में जब जाएंगे तो पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन इसको टेंथ क्लास में इसलिए पढ़ा जाता है ताकि आपको कुछ नॉलेज हो, कुछ बेसिक नॉलेज हो जिसको आप लेके अपनी हायर क्लासेस में जाएँ। क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, जो आपके काम की बात है कि भी आपको बोर्ड का पेपर देना है, क्वेश्चन कैसे आते हैं। देखो सबसे पहले तो याद कर लो एक चीज़, देखो मैंने बोला मिथेन, मिथाइ, मीथेन, इथेन और प्रोपेन के आइसोमर बन ही नहीं सकते। अब ब्यूटेन के दो बन सकते हैं, ठीक है, पेंटेन के तीन बन सकते हैं, हेक्सेन के पाँच बन सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें याद कर लें। और डिटेल में जाना है तो हेप्टेन के नौ बन सकते हैं और ऑक्टेन के अट्ठारह, बस ये चीज़ें पहले याद कर लें, ठीक है। क्वेश्चन में आ गया, कभी-कभी क्वेश्चन में सीधे भी पूछ लेगा कि पेंटेन के कितने आइसोमर हैं, आपको याद होंगे पेंटेन के तीन, तो तीन ऑप्शन होगा, टिक मार लेंगे। हेप्टेन के कितने बन सकते हैं, नौ, तो इससे ज़्यादा पूछेगा नहीं, खाली यही पूछ सकता है, इनको याद कर लें, ठीक है। फिर अब एक और टाइप का क्वेश्चन पूछ सकता है कि हेक्सेन के, जैसे मैंने बोला ना हेक्सेन के पहले तो बताएं कितने आइसोमर हैं, जैसे टू मार्कर में क्वेश्चन पूछ लिया या थ्री मार्कर में कि हेक्सेन के कितने आइसोमर हैं, ठीक है। फिर बोलेगा कि हेक्सेन के कोई भी दो आइसोमर बनाएं, तो आप क्या बनाएंगे, पहली बात तो एन हेक्सेन बनाएंगे, मैं ये बार बार चीज़ें बता चुका हूँ, बना के भी दिखाया। पहले एन हेक्सेन बनाएंगे जिसमें सब सीधे लगा देंगे, फिर आइसो हेक्सेन लगाएंगे जिसमें पांच Carbon मेन चेन में होंगे, सेकंड पोजीशन में मिथाइल लगा होगा। फिर एक काम करना, नियो दो तो बन गए ना, थ्री मार्कर में कभी कभी पूछ लेता तीन बनाओ, तो पहले तो कोई भी बना सकते हो, ठीक है। मेन Carbon में चार लगा दो, बाकी के दोनों कहीं भी लगा दो, जैसे एक मैंने ये बनाया था आपको, ये बनाया था, ठीक है, ये भी बना सकते हो। या कोशिश करना हमेशा एन आइजो नियो में उठाओ कि एक काम करो इस वाले को यहाँ लगा दो तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, बोर्ड वाले बोल सोचेंगे कि आपको ज़्यादा नॉलेज है। इसको क्या कहा जाता है, टू पे टू कॉमा टू पे डाई मिथाइल को क्या कहा जाता था, नियो, तो इसका क्या नाम क्या पड़ जाएगा, नियो हेक्सेन, ठीक है। अभी तक हेक्सेन का ही डिटेल में पूछेगा, हेक्सेन से नीचे पहली बात जाएगा ही नहीं। अगर मान लो चला भी गया तो आप बना सकते हो, एक बार एन हेप्टेन बना देना, एक बार आइजो हेप्टेन बना देना। आइजो हेप्टेन में क्या करना है, नंबर ऑफ Carbon छः कर देना और जो एक Carbon बनेगा उसको सेकंड पोजीशन पे लगा देना, आइजो हेप्टेन बन जाएगा।
ठीक है। तो मैंने आपको ब्यूटेन के डिटेल में आपको बताया बना के, पेंटेन के डिटेल में बनाए और हेक्सेन के डिटेल में बनाए। अब क्वेश्चंस कैसे आएंगे, क्वेश्चंस मैं बता चुका हूँ, यही आएगा कि ब्यूटेन के कोई भी एक बना दीजिए, पेंटेन के कोई भी दो बना दीजिए, हेक्सेन के कोई भी दो या तीन बना दीजिए। तो मेरे ख्याल से अब आप आइसोमर्स बना देंगे, ठीक है। ये याद करने वाली चीज़ें हैं, याद करिए, लेकिन मैंने समझाने की भी कोशिश करी है ताकि आपको आइसोमर समझ में आ जाए कैसे नंबर ऑफ Carbon को घटाते जाओगे तो डिफरेंट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर बनते जाएंगे, उन्हें क्या कहते हैं, आइसोमर कहते हैं, ठीक है। क्लियर, काफ़ी अच्छे से समझाया है, समझ में आ ही गया होगा, ठीक है, क्लियर होगा। याद करना है, याद कर लीजिए, पेपर में काम आएगा, लेकिन कंसेप्ट को पक्का करके ही आगे बढ़ना, ठीक है। तो I hope isomer clear होगा। अब आओ देखो, एक और छोटा सा कंसेप्ट बचता है जिसको करने के बाद हम अपने फंक्शनल ग्रुप के टॉपिक को अगले लेक्चर से खोलेंगे। तो वो जो टॉपिक है उसको यहीं पढ़ लेते हैं, जिसको आप जानते हो शायद Homologous Series के नाम से, ठीक है। काफ़ी लोगों को पता भी होगा कि ये Homologous Series क्या होती है, नहीं पता तो यहाँ पे पता चल जाएगा क्या होती है, मैं बता देता हूँ। जैसे एल्केन का अगर मैं ग्रुप लूँ, एल्केन का यहाँ लूँ एल्कीन का ग्रुप, और यहाँ लूँ एल्काइन का ग्रुप, एल्काइन, ठीक है। अब देखो क्या ग्रुप लिख सकते हो। देखो सबसे पहला एल्केन सी एच फोर, दूसरा सी टू एच सिक्स, तीसरा सी थ्री एच एट, चौथा सी फोर एच टेन। आओ इसके भी चार ग्रुप लिख देते हैं। पहला एल्कीन क्या होता है, C two H four, C three H six, C four H eight, C five H क्या आएगा टेन, ठीक है। पता ही है कि एल्कीन में कोई मीथेन, मीथीन नाम का कोई सब्सटेंस नहीं होता, क्योंकि डबल बॉन्ड के लिए दो Carbon का होना जरूरी है। ये सारी चीज़ें तो जानती हो। ऐसी एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होने के लिए दो Carbon का होना जरूरी है, ठीक है। अब इसका जनरल फॉर्मूला भी ऊपर लिख देता हूँ। इसका होता है C N H two N plus two, ये सारी चीज़ें बता चुका हूँ आपको, लेकिन तब भी C N H two N, इसका क्या होता है C N H two N minus two. और इसका काम क्या होता है, जैसे नंबर ऑफ Carbon है एन, जैसे यहाँ नंबर ऑफ Carbon टू है तो यहाँ एच के नीचे two into two four, four minus two two, तो एच के नीचे टू आएगा। जैसे सी थ्री है, नंबर ऑफ Carbon थ्री, तो एच के नीचे क्या आएगा, three into two six, six minus two four, H के नीचे फोर आएगा। ऐसी आप चीज़ें जैसे four into two eight, eight minus two six, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन तब भी पता होनी चाहिए। तो ये मैंने लिख दी एल्केन की सीरीज़, ये मैंने लिख दी एल्कीन की सीरीज़, ये मैंने लिख दी एल्काइन की सीरीज़। अब मैंने क्यों लिखी है इसको भी समझा देता हूँ।
ठीक है। अब जो Homologous Series होती है ना, उसका मतलब जो सक्सीडिंग टू कंपाउंड्स होंगे वो सी एच टू यूनिट से डिफर करेंगे, सी एच टू यूनिट से डिफर करेंगे। एक बार अपनी नोट्स में पहले लिख लीजिए, अभी समझा रहा हूँ ये सी एच टू यूनिट से डिफर करेंगे कि क्या मतलब होता है। कि मतलब मैं अगर एल्कीन सीरीज में कोई भी दो कंपाउंड उठा लूँ तो उनके बीच में सी एच टू यूनिट का डिफरेंस होगा। मतलब जैसे मैंने सी एच फोर उठा लिया, सी टू एच सिक्स उठा लिया, देखो सी एच टू यानी एक Carbon बढ़ जाएगा, सी टू हो जाएगा, और दो हाइड्रोजन बढ़ेंगे, एच सिक्स हो जाएगा। सी एच टू यानी एक Carbon और दो हाइड्रोजन का डिफरेंस होगा। जैसे सी टू एच सिक्स और सी थ्री एच एट को उठाओ, देखो सी टू से सी थ्री हो गया यानी एक Carbon का डिफरेंस, और एच सिक्स से एच एट हो गया, दो हाइड्रोजन का डिफरेंस। ऐसे इन दोनों को उठाओ, एक Carbon बढ़ गया, दो हाइड्रोजन बढ़ गए। इनको देखो, एक Carbon बढ़ गया, दो हाइड्रोजन बन गए, एक Carbon बढ़ गया, दो हाइड्रोजन बन गए, एक Carbon बढ़ गया, दो हाइड्रोजन। इन दोनों को देखो, एक Carbon दो हाइड्रोजन, इन दोनों को देखो, एक Carbon दो हाइड्रोजन। अब इन दोनों को देखो, एक Carbon एक हाइड्रोजन। यानी एल्केन, एल्कीन, एल्काइन की हर कोई दो कंपाउंड, अगर दो सक्सेसिंग कंपाउंड, सक्सेसिंग कंपाउंड मतलब एक और एक उसके नीचे वाला यानी एक उसका सक्सेसर उठाओ, तो उन दोनों के बीच में हमेशा सी एच टू यूनिट का डिफरेंस होगा। इसे कहा जाता है Homologous Series. अभी क्यों पढ़ रहे हैं, इनकी प्रॉपर्टीज होती हैं कुछ कि Homologous Series है, ठीक है, सी एच टू यूनिट का डिफरेंस है, फोर्टीन यू एटॉमिक मास का डिफरेंस है। मतलब मैं, मैं समझा दूँ और डिटेल में समझा दूँ, पता ही होगा आपको पहले से। इसका एटॉम मॉलिक्यूलर मास निकालो, एटॉमिक मास निकालो, क्या आएगा? सी का एटॉमिक मास होता है ट्वेल्व, हाइड्रोजन का होता है one into four four, sixteen U, ठीक है। इसका निकालो सी टू यानी twelve into two twenty four plus six, अरे भाई ट्वेंटी फोर हो गया ये, twenty four plus six thirty हो गया। अब इन दोनों का डिफरेंस देखो, हमेशा फोर्टीन आएगा, यानी thirty minus sixteen, fourteen U होता कि नहीं होता। यानी दो चीज़ें होती हैं, एक तो सी एच टू यूनिट से डिफर करेंगे और इन दोनों का जो एटॉमिक मास होगा उसका डिफरेंस जो होगा फोर्टीन यू होगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं, ठीक है। और प्रॉपर्टीज़ भी हैं कि जैसे जैसे नीचे बढ़ोगे ग्रेजुअल इंक्रीज होता रहेगा फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज़ प्रॉपर्टीज़ इनकी सेम रहती है। ये सारी प्रॉपर्टीज़ है, ये रटने वाली चीज़ें एन सी ई आर टी बुक में भी लिखी होती है, तो याद करने वाली चीज़ें हैं। मेरा काम था आपको समझाना कि क्या सी एच टू यूनिट से क्या डिफर हो रहे हैं, क्या एटॉमिक मास में फोर्टीन यू का डिफरेंस आ रहा है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। क्लियर, Homologous Series भी क्लियर, तो आज का लेक्चर भी क्लियर। अगर आइसोमर क्लियर है तो वेल एंड गुड, ठीक है। और अगर Homologous Series है तो पूरी लेक्चर ही क्लियर है आपका, ठीक है। होमो आइसोमर्स जो याद करने वाली चीज़ें मैंने आपको बता दी कैसे आता है पेपर में, दूसरा समझाने की भी बहुत कोशिश करी, I hope समझ में आया होगा। कुछ ना समझ में आया होगा तो नीचे लिख सकते हैं। Homologous Series भी पढ़ाने की कोशिश करी, वो भी I hope समझ में आया होगा। एक क्वेश्चन लेते जाओ बोर्ड पे Homologous Series का, बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है वो, उसको एक बार ट्राई मारिए, ठीक है। मैं क्वेश्चन लाता हूँ पहले स्क्रीन पर लिख के, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, ठीक है। बोर्ड में आ रखा क्वेश्चन है, मैंने थोड़े से कंपाउंड ज़्यादा बढ़ा दिए, बस ये चेंज करा है। क्वेश्चन में लिखा है which of the following belong to the same homologous series. इसमें आपको करना क्या है, ये कंपाउंड्स दे रखे हैं, इनमें इन कंपाउंड्स में से पहचानना है कौन सा एल्केन है, कौन सा एल्कीन है, कौन सा एल्कीन है, एल्काइन है, ठीक है। जो जो एल्केन होंगे वो सेम, भाई एल्केन की तो Homologous Series सेम होती है, तो जो जो इनमें एल्केन मिलेंगे इसका मतलब वो दोनों सेम Homologous Series हैं वो सब। जो जो इनमें एल्कीन मिलेंगे इसका मतलब वो भी सेम Homologous Series में है, और जो जो एल्कीन मिलेंगे उसका अलग एक ग्रुप बना देना, बोल दो ना कि ये सारे एल्कीन Homologous Series में, ये सारे एल्काइन Homologous Series में है, वो सारे एल्केन Homologous Series में। तो काम क्या करना है, बस इसमें पहचानने हैं कौन कौन से एल्केन हैं, पहचानने कौन कौन से एल्कीन हैं, पहचानने कौन कौन से एल्काइन हैं। एक बार पहचान लोगे तो बोल देना ये सब एल्केन सीरीज के हैं, एल्केन Homologous Series के, ये सब एल्केन Homologous Series के, ये लोग एल्काइन Homologous Series में। बस इतना ही काम करना है। तो आइसोमर भी क्लियर होगा, Homologous Series भी क्लियर होगा, ठीक है। इसका मतलब सब क्लियर है आपका। अब क्या बचा है, अब बचा है फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप एक बार ख़त्म हो जाएगा, फिर आपको वो थ्योरेटिकल चैप्टर की ओर हम बढ़ जाएंगे, जिसमें chemical properties of organic compound शुरू होता है, जिससे थोड़े जैसे ये सर ये जो चीज़ हम पढ़ रहे हैं ना, इसमें कितने मैक्सिमम टू मार्कर या थ्री मार्कर क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। मतलब कोई भी कंपाउंड दे देगा, उसका बोल देगा नाम लिखो, या ऐसे क्वेश्चन दे देगा, ठीक है, लॉजिकल क्वेश्चन दे देगा। लेकिन जो मेन थ्योरेटिकल क्वेश्चन आते हैं, जो फाइव मार्कर के आते हैं या थ्री मार्कर के आते हैं, वो अगले जो पार्ट है ना chemical properties of organic compound, उससे आते हैं। तो उसको भी अच्छे से पढ़ना है, लेकिन उससे पहले फंक्शनल ग्रुप को क्लियर करना है, और फंक्शनल ग्रुप को हम लोग क्लियर करेंगे अगले वाले लेक्चर में। लेकिन फंक्शनल ग्रुप की वीडियो थोड़ी बड़ी होगी, मैंने पहले बोला था ऑर्गेनिक कंपाउंड की सीरीज बड़ी होगी। जैसे कल फंक्शनल ग्रुप का इंट्रोडक्टरी वीडियो आएगा, उसके बाद हर एक फंक्शनल ग्रुप को हम डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे अल्कोहल की पूरी डिटेल नेमिंग करेंगे, एल्डिहाइड की डिटेल, कीटोन की डिटेल, ईथर की डिटेल, ईथर की डिटेल, जितनी भी आया आपके सिलेबस में है फंक्शनल ग्रुप, सबकी एक एक छोटी छोटी वीडियोस आती जाएंगी, सबको डिटेल में कवर करते जाएंगे। तो बने रहें। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अगर समझ में आ रही है तो वेल एंड गुड, नहीं समझ में आ रही जो भी डाउट है कमेंट में लिख सकते हैं। That's it for today, मिलते हैं अगले लेक्चर में जिसमें फंक्शनल ग्रुप का इंट्रोडक्टरी वीडियो होगा। बाय।